अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? आप सबको रक्षाबंधन मुबारक हो। और आज आपको पता होगा, मुझे तो अभी पता चला है कि कुछ ऐसे ग्रह है जिसकी वजह से आज भाई को राखी नहीं बांध सकते, बट है रक्षाबंधन। तो मैं जा रही हूँ अपने भाई से मिलने, क्योंकि मैं साल में एक बार ही बहुत खुशी खुशी उनके घर जाती हूँ। वैसे वो साल भर बुलाते हैं मुझे। और बहुत सारे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताई थी, मेरे रिलेटिव या मेरे दोस्त लोग ऐसे हैं जो वीडियो में कभी दिखना नहीं चाहते, लेकिन मेरा बहुत दिल से रिश्ता है उन लोगों के साथ। तो आज तो भाई का फर्ज है कि बहन को कुछ गिफ्ट देना, लेकिन मैं जब भी उनके घर जाती हूँ, क्योंकि खास करके साल में एक बार मैं उनके घर जाती जरूर हूँ, तो मैं कभी खाली हाथ नहीं जाती। क्यों? क्योंकि मैं दिल से उनको भाई बोलती हूँ और भाभी बोलती हूँ। तो बस गुड लक के तौर पे कुछ ले जाती हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि मैं मेरे साथ साथ उनके घर में खुशियाँ आए, बरकत हो। तो बस वो नीयत से मैं कुछ ना कुछ उनके लिए गुड लक लेकर जाती हूँ। तो बस मैं अब जा रही हूँ उनके लिए कुछ गुड लक लेने। और बोलते हैं कि सिल्वर जो चीज़ होती है, चांदी की चीज़ होती है, वो बहुत लकी होती है। तो मैं भाई के लिए कुछ चांदी की ही हमेशा देती हूँ और भाभी के लिए कुछ गोल्ड का चीज़ गिफ्ट में देती हूँ। तो अब जा रही हूँ, देखती हूँ अब जो अच्छा लगे वो लूंगी। और इसके बाद मैं फिर उनके घर जाऊंगी, क्योंकि रक्षाबंधन का दिन तो है, लेकिन राखी हम अभी बांध नहीं सकते। राखी का जो मुहूर्त है वो रात का है या फिर आप कल बांध सकते हो। तो मैं वो ही करने वाली हूँ, लेकिन मैं मिलने निकली हूँ तो उनसे मिलकर आऊंगी और जो गिफ्ट ली हूँ वो लेने जा रही हूँ। तो देखते हैं फिर बाकी की बातें तो रात को। अभी खुशी का टाइम है तो अभी हम पहले खुशियां मनाएंगे, उसके बाद बाद में। ग्राम का है और ये, हाँ ये इसीलिए अच्छा, इसलिए अच्छा है ना,
हम्म।
चांदी का ही अच्छा है। राखी ले रही हूँ, राखी सिल्वर में। कौन सी? मुझे तो ये अच्छी लगी, सिंपल और सोबर है ना।
हम्म।
गुड लक वाला कॉइन सिल्वर का। और ये लेडीज़ की स्पेशल चीज़ जो लेडीज़ों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है, इयररिंग, ये दोनों। ये भाभी के लिए लिया और ये भाई के लिए। ये जो सिल्वर, हमेशा मैं उनको सिल्वर ही देती हूँ, कॉइन हो या कुछ भी चीज़ हो सिल्वर की। और ये रही तुम्हारी सायरा आंटी। अब भी जस्ट I मेरे भाई के घर से और बहुत अच्छा लगा। मेरे भाई के लिए, भाभी के लिए जो भी लिया मैंने उनको दी। उनके इधर उन्होंने मेरे लिए स्पेशली पूरन पोली बनाई थी, तो मैंने वो पूरन पोली खाई और सब चीज़ों से फारिग होकर बस सभी घर आई हूँ। और जैसे कि ब्लॉग का टाइम होता है लेट, आप सबको भी पता है कि मेरा ब्लॉग बहुत लेट आता है आजकल, तो इसी वजह से, क्योंकि बहुत सारे कामों में रहती हूँ। तो बस वो सब जो अच्छे काम थे, जो दिल को खुशी देने वाले, और दुनियाई जिंदगी में कीचड़ उछालने वाले बहुत है, लेकिन प्यार और रिस्पेक्ट देने वाले भी बहुत है। तो बस उनके लिए सबसे पहला वक्त होता है। तो चलिए फिर आ जाते हैं घूम फिर के, क्योंकि लोगों को बहुत फिक्र रहती है ना मेरे रिकॉर्डिंग की और वो चोर बंगड़ी चोर की। तो क्या बोल रही थी, मैंने तो सुना आज तेरा ब्रेकफास्ट में कि रिकॉर्डिंग हमको डालना है लेकिन कट कुट करके डालने नहीं आ रहा। तो मैं सुने झोलर, तेरे को झोलर बोलती हूँ मैं, तू रिकॉर्डिंग कट भी मत कर, पूरी डाल, समझी? और उसके फिर आगे का पिछवाड़ा अगवाड़ा मैं डालती हूँ। और तू क्या बोल रही थी, Phuski बम, Phuski बम डाल तू, बड़ा बम है ना, एटम बम मैं डालूंगी, ठीक है? एटम बम में आवाज बहुत आएगी। तो हाँ सही करी, भेजी खर्चे को, लुके के पास होएगा नहीं कुछ, अच्छा करी। तालाब में तैर ले, वो तेरे क्या बोल वचन है ना, मेरे को आते नहीं, वो सब बोल वचन तू करती है, मैं नहीं करती हूँ। और याद रखना, देख ये एकदम आराम से बोलना पड़ेगा क्योंकि समझ में आना चाहिए तेरे को। तू जो बोली ना, एक बार नहीं बोली तू तेरी बेटी या कि तेरे को हम मारेंगे, तो ये बात एकदम याद रखना क्योंकि अक्खे सोशल मीडिया पे अक्खा वर्ल्ड गवाह है ये बात का कि तूने अपने मुंह से बोला है कि मुझे और मेरे बच्चों को मारेगी और मेरे को और मेरे बच्चों पे जो भी हानि होगी हमारी जान से लेके हमारे कुछ भी जिंदगी में, उसकी जिम्मेदार तू है, क्योंकि तू और तेरी बेटी ने ये बात को एक्सेप्ट किया। और तेरी बेटी ने पता है वो बुरके वाली के इधर जो ऐड करवा रहे थे ना, तुम कोलैबोरेशन करवा रही होगी शायद तुम लोग अपना, <laughs> तो तेरी बेटी बहुत बोल रही थी ना क्यों एक बार झटका दी पता नहीं चला। तो thank you so much कि आपने अपने मुंह से एक्सेप्ट किया, क्योंकि मैं लोगों को वही बता रही थी कि जो केस हमारे पर बना ना, ये जो डरती है ना इसकी लड़की, तो देखो इसने अपने मुंह से बताई कि झटका दिया था ना, thank you. इसके लिए फिर से तुम लोग के लिए क्लैप बनता है, चलो एक क्लैप और। हाँ दूसरा और क्या बोली कि रोज रोज क्या डालती है ब्लॉग में, अबे तो रोज रोज ही डालूंगी ना, एक साथ कहाँ डालूंगी। मेरे जो सब्सक्राइबर है ना वो काम धंधा और वो सब करके उसके बाद थोड़ा एंटरटेनमेंट के लिए मेरे वीडियोस देखते थे और मुझे लाइक करते थे मनोरंजन के लिए।
मनोरंजन।
तो अब ये सब चीज भी बेचारे देख रहे तो उनका दिल से शुक्रिया, क्योंकि आप मुझे इतना प्यार करते हो तो मेरी हर एक छोटी बात के साथ आप शामिल होते हो, तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा देती हूँ, तू पूरा डाल, मैं थोड़ा थोड़ा दूंगी। और हाँ मेरे को कमाना भी तो है, लुक्खी हूं ना बे, है ना, लुक्खी हूं तो कमाना भी तो है। तो तूने कमाने का मौका दिया और अल्लाह ने मेरे मौका दिया तो कमाऊं नहीं, मेरे को तो, मैं तो चाहती हूँ इससे ज्यादा कमाऊं, तो थोड़ा और देना फिर कमाते बहुत मजा आएगा। और जो तूने आज सुबह नाश्ते के टाइम पे और उसके बाद ऐसे बैठ के जो तू बातें करी ना, तो ये बहुत पुरानी बातें, ये ऑलरेडी लोगों ने करी है। तो तू क्या घिसी पिटी वो डायलॉग चल ले रही है, घिसी पिटी रील चला रही है, नया ले, तू मेरे को बोलती ना नया ले, सिम्मो का बोली ये बोली, देख मैं किसी का नहीं बोलती थी, मैं सबको इग्नोर करती थी। अब जैसे बोलना शुरू करी, ओ भगोड़ी कटेली तेरी बेटी, तूने बोला मेरी बेंगलोर वाली बेटी है, मेरी दिल्ली वाली बेटी, तो बराबर लोगों को तू बता रही।
तेरी कैटेगरी के हिसाब से तेरी बेटियां है, तू जैसी वैसी तेरी बेटियां, और उनका भी दुनिया ने रूप देखा, अब तेरा भी देख रहे, और तेरी पैदा करेली बेटियों का भी। तो बराबर है, तू बराबर बोलती है मेरी बेटी ने मना किया है। तेरी बेटियां कैसे मना करेगी, तेरे को मना करेगी? अच्छा हाँ, तेरी इज्जत घट रही है ना, तेरे पास इज्जत है क्या रे? हाँ बेवड़ी है तेरे पास इज्जत, थोड़ी भी इज्जत है? और तू मेरे को बोलती मारेगी, वो तो तू दुनिया में मैं कहीं मिलूंगी तो वो तो तू करेगी, और ये मुझे भी मालूम है, मैं लोगों को बोलती हूँ ये सच में मुझे मारेगी और मेरे बच्चों को मारेगी, और हम पर कुछ ना कुछ ऐसे इल्जाम और ऐसे केस बनाने की तैयारी में है। लेकिन कहते हैं ना कि सच्चाई को डर नहीं है, तो बस वो चीज पे मैं चल रही हूँ और मेरे अल्लाह होने नहीं देंगे, क्योंकि जो पहले हुआ ना, किसी की प्यार में किसी की मोहब्बत में उसके ऊपर भरोसा करके जिंदगी को चलती थी, उसके आगे दुनिया देखती नहीं थी। और अभी है ना चारों तरफ नजर घुमा के चलती हूँ। जैसे मैं पहले रहती थी ना तो मेरे को ना एक धक्का भी लगाने के लिए 10 बार आदमी सोचता था, जब मैं वन मैन शो रहती थी, और आज मैं वापस से वन मैन शो हूँ। और तू क्या हो रहा है, आई नहीं अभी तक वन मैन शो बोलकर, और वो बंगड़ी चोर आया नहीं, नहीं आया, नहीं आएगा, खाली भेजते रहे, रिकॉर्डिंग भेजेगा तू डाल और मजे ले। ऐसे भी देख रिकॉर्डिंग लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए होती, पर किसी के चेहरे की सच्चाई भी दिखती है।
एंटरटेनमेंट नहीं, मनोरंजन।
अरे हाँ रे मनो,
Entertainment is a English word.
हाँ, और ये पपैया मत बोल मेरे बेटे को, बहुत सेक्सी है, एकदम सेक्सी है।
<laughs>
देख उसको बहुत सारे मॉडल लोगों के बहुत सारे उसके ऑफर भी आए। तो मेरा बेटा है ना, काम करना उसकी माँ की जिम्मेदारी, और उसकी माँ को उसको बहुत ऊंचाई तक लेकर जाना है, पैसे से नहीं, उसकी कमाई से, उसकी कमाई से।
इज्जत से।
और जो मेरे लिए सोशल मीडिया पे जो तुम झुंड झुंड झुंड, तू बोली थी ना अबे झुंड क्या वन मैन शो आती हूँ, अबे जा तेरी औकात ही नहीं है, झुंड में आती है और झुंड में ही तू खेल सकती है। वन मैन शो तो देख मैं हूँ अकेली बैठी हूँ, देख सबका साथ छोड़ के बैठी हूँ यहाँ पे अकेली, ना मैं किसी के साथ में ज्वाइन में होती हूँ, ना किसी के साथ में लेके बात करती हूँ, ना मैं किसी के साथ लाइफ शेयर करती हूँ। वन मैन शो कर रही हूँ, वो भी अपने हक के लिए कर रही हूँ। और देख अल्लाह ने ना एक के 99 के ऊपर एक अकेले को दारोमदार ऊपर रखा। क्यों? क्योंकि ना मैंने कभी किसी का घर तोड़ी, ना कभी किसी बच्चों को, ना कभी किसी के बच्चों को खराब बोले, और ना खास करके तुझे अभी बताती हूँ, खास करके एक औरत जात होती है ना, चाहे मैंने तो बहुत सारे जन को देखी हूँ, तो मैं कभी उनकी इज्जत को बाहर लाने की कोशिश नहीं की, उनकी इज्जत पे हमेशा पर्दा ढाकी हूँ।
तो मेरे अल्लाह मुझे कभी गिरने नहीं देंगे। और तूने अभी अपने वीडियो में भी बोला था ना रे कि अल्लाह के सामने इज्जत नहीं कम होनी चाहिए। तू हमारी बातें करती है तो मतलब हमारे गुनाह ऊपर आते हो, तेरी बातें करते तो तेरे गुनाह कम होते। क्या दोगली है बे तू, एक नंबर की दोगली है तू, सच में दोगली। और सुन ले, मैं तेरे से डरती भी नहीं हूँ। अब मुझे तो 101% नहीं 1000% मालूम है कि तू मेरे ऊपर, मेरे बच्चों के ऊपर करेगी, हाथ भी छोड़ेगी और बहुत कुछ करेगी। और इंशाअल्लाह वो जब वक्त आएगा तब देखा जाएगा। और बंगड़ी चोर से थोड़ी और इन्फॉर्मेशन है और डाला रे, मैं तो वेट ही कर रही हूँ तेरा रिकॉर्डिंग का। और तेरे को बहन बोला वो, और तेरी बेटी बोल रही थी वो बुरके वाली की, तेरे को बहन बोला। और नई वाली आंटी को भी दिखाया तुम लोग को। ओ मिली जुली सरकार, बराबर बराबर। जब जाम से जाम टकराते तो एक कंपनी साथ में बैठना जरूरी होता है। सही है सही है सही है। पूरा अक्के सोशल मीडिया पे फेमस है कि बंगड़ी चोर पीने लग गया, तो तू भी तो वही चे, सही है ना। लगे रे लगे रे। और ये भपके ना सबको दूसरे को दे। मैंने सिर्फ तेरे से क्या बात की, 15 लाख का क्लियर कर, लेके जा, चोर बना या तो फिर साहूकार बना, दोनों में से एक कर। और तेरी देख सुन ले, तू दुनिया को भपका देती है पेन ओढ़ के घूम फिर के, तो एक नंबर की ना झोलर और लुखी है तू, खुले लफ्जों में तुझे बोलती हूँ। क्योंकि देख मैं कभी ना कोई औरत को इतने गंदे लफ्ज में बात नहीं करती, चाहे वो कितने भी कैसी भी औरत हो। लेकिन तू है ना, तेरे बारे में तो इतना कुछ मुझे मालूम है और मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। देख मुझे उससे कोई लेना देना नहीं, लेकिन तू जो घर में एक दो बच्चों की माँ को और एक उम्रदार औरत को उसकी इज्जत में जो तू कलमे पढ़ती है ना, तो ये बात मुझे गवारा नहीं है। तो इसीलिए मुझे तेरा बोलना पड़ता। और सच में तू जो भी रिकॉर्डिंग डालेगी, कोई भी XYZ डाल सकती है, फुल परमिशन। और उसके बाद तैयार रहना। क्या बोलती फिर, डालू क्या कल एक आध रिकॉर्डिंग? तेरी इज्जत में चार चांद लग जाएंगे रे। आयु बंटा डंडा इज्जत रिकॉर्डिंग में सुनी नहीं थी, तू नहीं बोला था वो बात। और मेरी बात, और मेरे आदमी के साथ में ये हुआ वो हुआ रेप हुआ, वो मेरा आदमी था, लड़ाई झगड़े में होता है। डालना, डालती क्यों नहीं है बे? और वो सारा फिर अबे उसने सारे यूट्यूब पर लोग काम करा के उनका खाना खराब किया, तेरा भी खाना यही खराब करेगा। सही है, <laughs> लगे रहे। और चल बे, अभी मैं बहुत अच्छे मूड में हूँ, बहुत अच्छे में खा के पी के। लेकिन और वो भी सुन ले, गैर मुस्लिम है वो, मेरे पैर पड़ते, समझे? तो वो खुशी और वो अच्छे माहौल से मैं आई हूँ। तो तेरे जैसी को दोगली को दोगली और झोलर और अपन तो इतना ही बोल सकता भाई, तेरी आवाज से मैं ले नहीं सकती, मेरी आवाज में ना नरमी बहुत है।
तो जा चल चल, तेरे से क्या, तेरे बाप से भी नहीं डरती मैं। बोल तेरी बेटी को एक और झटका देने के लिए, समझी? चल अभी आज के लिए बस हो गया, क्योंकि मैं बहुत अच्छे मूड में हूँ। क्या हुआ बे, इंस्टा की फैमिली को कंफर्म नहीं करी, इसको लाइक मत करो, शेयर मत करो, तो भी मुझे लाइक करते, क्योंकि सच्चाई सर चढ़कर बोलती है। और दूसरी बात, फिर भी तेरे इंस्टा की फैमिली से लड़ती भी है, आप सच्चाई का सपोर्ट करो, आप नहीं कर रहे हो तो तेरी कैसी फैमिली है बे। देख, मैंने मेरी जिंदगी में कुछ भी नहीं बोला। हाँ, जब मेरी माँ की कभी दुआ होती तो मैंने उनसे दुआओं की दरखास्त की। और मैं हर दिन इंस्टा की हो या यूट्यूब की व्लॉग बनाती हूँ ना मैं कमाने के लिए, तुझे पता है ना, तो मैं बोलती हूँ कि दूसरे के हक में दुआ करो, क्योंकि जब दूसरों के हक में हम दुआ करते हैं ना, हमारे लिए अल्लाह पाक गैब से भेजते हैं, गैब से भेजते हैं, इसीलिए इतनी शान से बैठी हूँ। और एक बात दिल की बोलूँ क्या आप लोगों को, निकाह का रिश्ता ऐसा होता है, ये दिल की बात है, क्योंकि आज जो गंदगी है ना, और ये ऐसे झोरल लोग, इनकी तो औकात भी नहीं थी मेरे तक बात करने की, सिर्फ ये बोल ही सकते थे। लेकिन झूठ और सच को लपेट के और एक निकाह के रिश्ते में जिससे बंधी थी, वो अगर इस चीज में ऐसे करता है तो निकाह का रिश्ता और शौहर का मर्तबा ऐसा होता है। क्योंकि मैंने शौहर का मर्तबा जो अपनी जिंदगी में देखी थी ना, बहुत ऊंचाई पे देखी थी, पर ये जो शौहर का मर्तबा और ये जो निकाह का रिश्ते की बात, जो ये चीजें देखी हूं मैं, आपसे पूछती हूँ दिल की बात है, क्योंकि देखो मेरे लहजे में ऑटोमेटिकली नरमी आ गई, क्योंकि मैं ये दिल से फील करती हूँ ये चीजों को, ऐसा होता है। और मैंने तो बहुत सच्चाई से निभाया था ये रिश्ता, क्योंकि सच्चाई इसलिए बोलती हूँ हमेशा हमेशा औरत शादी के बाद चाहे उसका घर महल हो उसके हस्बैंड का, चाहे वो झोपड़ा हो, वो उसी के पास रहती है। पर आपने देखा होगा कि मैंने शादी तो की, लेकिन मेरे शौहर को मैंने हमेशा आप लोग ने मेरे घर पे ही देखा होगा। तो मैंने तो इसीलिए कहती हूँ कि मैंने तो सच्चाई से सब कुछ निभाई थी, और सब कुछ गंवाने के बाद भी ये रिश्ते को, ये छोर को पकड़ने की कोशिश कर रही थी। तो ऐसा होता है, और इतनी हद तक गंदगी होती है, यकीन नहीं, दिल यकीन नहीं करता यार ये बातों पे। क्योंकि मैं एक रिश्ता, ये मेरा एक पहला रिश्ता नहीं है, मेरा दूसरा रिश्ता, जो पहले रिश्ते से मैंने देखी थी, मैंने वही चीज ये रिश्ते में देखने की कोशिश की थी। पर आप लोगों से पूछती क्योंकि आप मैसेज के जरिए सच में मुझे जवाब देते हो और बहुत दिल से आपका thanks बोलती हूँ। भले देखो उस पर हेटर्स भी लिखते हैं, वो उनकी दिल की बात होती है, और क्या पता है यार, आजकल तो एक आदमी 25 आईडी बनाता है, तो कुछ बोल नहीं सकते। तो आप मुझे ये बात का जरूर जवाब देना। बाकी तो मैं बैठी हूँ, जो भी है उसका तो जो भी सामना, मेरे पास तो बहुत है यार, इतना सारा है, तो वो छोड़ो। ये दिल की बात आप लोगों से पूछती हूँ कि ऐसा रिश्ता होता है और इतनी गंदगी होती है निकाह जैसे पाक पवित्र रिश्ते में, और शौहर जैसे एक जो अल्लाह के बाद अल्लाह पाक ने औरत के लिए फरमाया है कि अल्लाह के बाद उसका जो दूसरा रिश्ता होता है वो शौहर का होता है। तो ये रिश्तों में ऐसी होता है जो एक अल्लाह ने अपने बाद किसी को रखा है और वो उसकी निकाह की औरत को गैरों के सामने नंगा करता है, ये ऐसा रिश्ता होता है। बस ये दिल की बात थी और आप लोगों से मैं दिल की बात हक से करती हूँ क्योंकि आप लोग सच में मेरे लिए खड़े हो और वो भी इसलिए कि एक औरत की नज़र से देखते हो आप। तो बस आप लोगों का दिल से thanks और सबको आज रक्षाबंधन की बधाई। और बस अल्लाह पाक आप सबके भाई बहनों के मोहब्बत ऐसी बनाए रखिए। आपकी माँ दोनों आप भाई बहन के मोहब्बत में अल्लाह बहुत बरकत दे, खुशियाँ दे और बस आप लोग हमेशा जिंदगी में खुश रहना और हमेशा भाई किसी भी हालत में हो, किसी भी सिचुएशन में हो, बहनें साथ जरूर देना।
आमीन आमीन।
और बहन के घर में कुछ भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी अच्छा हो या बुरा हो, भाई उनका ध्यान जरूर रखना। बस क्योंकि देखो अल्लाह ने मुझे भाई नहीं दिया तो मुझे बहुत अहमियत है और बहुत वैल्यू है इस बात की, तो इसीलिए मैं आप लोगों के साथ ये दिल की बातें करती हूँ। बस खुश रहिए और तंदुरुस्त रहिए और किसी के बाप से भी मत डरिए।